हाँ जी इसका पहला श्लोक देखिए उद्ध्यमेन ही सिद्ध्यन्ती कार्याणी ना मनोरत है नहीं सुप्तस्य सिंगस्य प्रविशंती मुखे मुरेगा उद्ध्यमेन अर्थार परिश्रमेन उद्ध्यमेन अर्थार परिश्रमेन यानि क्या मेनिंग हो जाएगा परिश्रम से ही कारे सिद्ध होते हैं ना मनोरथे इक्छा करने से नहीं नहीं सुपतस्य सिंगस्य प्रविशंती मुखे मिगा जैसे सोय हुए शेर के मुख में पशु अपने आप प्रवेश नहीं करते अर्था शेर को भी अपना बोजन प्राप्त करने के लिए परिश्रम करना पड़ता है अब अगला देखिए पुस्त के पठिता हा पाठा हा जीवने नैव साधिता किम भवे तेन पाठे जीवने योना सार्थका पुस्त के पठिता हा पाठा पुस्त तक मैं पढ़े गए पाठ को जीवने नैव साधा यदि जीवन मैं नहीं साधा गया अर्थात व्यभार मैं नहीं लाया गया किम भवे तेन पाठे जीवने योना सार्थका तो ऐसे पाठ को पढ़ने से क्या यो जीवने ना सार्थका जो जीवन मैं सार्थक नहीं है तो ऐसे पाठ को पढ़ने से क्या जो जीवन मैं सार्थक नहीं है अगला देखिए प्रिये वाक्ये प्रदानें सर्वे तुस्यंती मानवहा तस्मात प्रियम ही वक्तव्यम वचने का दरिद्रता प्रिये वाक्ये प्रदानें प्रिये वचन बोलने से सर्वे तुस्यंती मानवहा तुस्यंती सभी मानव यानि सभी मनुस्य संतुस्ट हो जाते हैं प्रिये वचन बोलने से सभी मनुस्य संतुस्ट हो जाते हैं तस्मात प्रियम ही वक्तव्यम इसलिए प्रियम ही वक्तव्यम प्रिये ही बोलना चाहिए वचने का दरिद्रता बोलने में कैसी गरीबी इसलिए प्रिये ही बोलना चाहिए बोलने में कैसी गरीबी अगला देखिए गच्छन पिपील को याती योजना नाम शतान्य पी अगच्छन वेनतयो अपी पदमेकमना गच्छते गच्छन पिपील को याती गच्छन जाता हुआ चीन्टा भी योजना नाम शतान्य पी याती सैक्डों योजन चला जाता है अगच्छन वेनतयो अपी पदमेकमना गच्छते किन्तु ना चलता हुआ गरोड एक कदम भी नहीं जाता है किन्तु या लेकिन ना जाता हुआ या ना चलता हुआ गरोड एक कदम भी नहीं जाता है आगे देखिए काकह क्रिष्णहा पिकह क्रिष्णहा कोभेदहा पिकक्का क्यो वसन समे प्राप्ते काकह काकह पिकहा कुईल और कवे में कौन सा भेद है वसंत समय प्राप्ति का कहा का कहा पिकहा पिकहा वसंत समय प्राप्ति बसंत का समय आने पर कववा कववा है और कोयल कोयल है क्योंकि जो कोयल होती है वसंत रुतु में बहुत मदुर स्वर में गाती है तो दौनों का भेद जो है वसंत रुतु में ग्यात हो जाता है हाँ जी इसका पहला question देखिए सभी इस लोकों को सस्वर गाओ दूसरा है इस लोक के अंसों को मिलाओ यानि इस लोक जो इस लोक का सही match है वो आपको करना है तस्मात प्रियम ही वक्तव्यम इसलिए प्रिय ही बोलना चाहिए वचने का दरिद्रता बोलने में कैसी गरीबी अगला है गच्छन पिपीलिको याती योजना नाम शतान्यपी जाता हुआ चीटा भी योजना नाम शतान्यपी सैक्णों योजन चला जाता है अगला है आपका प्रिये वाक्ये प्रदानियन प्रिय वचन बोलने से सर्वे तुस्यंती जन्तवहा सभी जन्तु यानि सभी प्राणी चन्तुस्ट हो जाते हैं किम भवे तेन पाठें उस पाठ को पढ़ने से क्या जीवने योना सार्थका जो जीवन में सार्थक नहीं है का कह क्रिष्णहा पिका क्रिष्णहा को भेदा हा पिक काक्यो कवव काला है कोयल भी काली है को भेदा पिक काक्यो कवव और कोयल में कौन सा भेद है अगला कोश्चन देखिए प्रश्णों के उत्तर लिखने है प्रश्णा नाम उत्तरानी लिख़ए पहला है सर्वे जंत वाहा कें तुस्यन्ती, सभी जंतु या सभी प्राणी किस से संतुष्ट हो जाते हैं। सभी जन्तु या सभी प्राणी प्रिय वचन बोलने से संतुष्ट हो जाते हैं अगला है पिक काक्यो भेदा कदा भवती कोयल और कव्य में भेद कब होता है तो पिक काक्यो भेदा बसंसमय भवती कोन जाते हुए सेक्ड़ो योजन चला जाता है कौन चला जाता है पिपीली कहा पिपीली कहा गच्छन योजना नाम शतान्य भी याती अस्मा भी किम वक्तव्यम हमारे द्वारा क्या बोलना ची कैसा बोलना ची प्रिय बोलना ची तो अस्मा भी प्रियम वक्तव्यम अगला कोश्चन देखिए कोश्चन नम्र फूर उचित कतना नाम समक्षम आम यानि जो सही कतने उनके सामने आम और अनुचित कतना नाम जो अन आप तो न आ जाएगा रिय स्मां कि प्रियां कि प्रिय ना चाहिए न वह नीए वह नौ नहीं चाहिए वसं समय पिकाटच मेऊ त ап मेषREE काई में वह संक पता लगताै कि आप हे बन देब घॉर पर चूर सथी प्रेम गलत हो गया तो ना आएगा वचने धरिद्रता ना करतव्या बोलने में गरीबी नहीं करने चाहिए क्या जाएगा आम प्रस्न संख्या पांत देखे मंजूसा से समान आर्थक पदों को चुन करके लिखना मंजूसा में पद्दे रखें ग्रंथे कोकिलाह गरुळः परिश्रमियर कतने वचने का परियावची क्या है गतने वैनतेय गरुळः पुस्त के ग्रंथे उद्यमेन परिश्रमे उद्यमेन परिश्रमे पिकह कोकिलह अब देखे प्रस्न संख्या अच्छे देखे विलोम पदानी यूज्यत विलोम पदों को मिलाना है सार्थ कहा, निरर्थ कहा, क्रिश्न हा, स्वेत हा, अनुक्तम, उक्तम, गच्छदी, आगच्छदी, जागरतस से, सुप्तस से, तीके ये आपका चाप्टर एट समाप्थ हो गया अनुक्तम, निर शेखे विलोम पदों को मिलाना है